अस्सलाम वालेकुम क्लास। तो आज है हमारे पास लेक्चर नंबर 23 और इसमें हम Magnitude Comparator का टॉपिक कवर करेंगे। ठीक है, प्रीवियसली हमने एक न्यू चैप्टर स्टार्ट किया था कॉम्बिनेशनल सिस्टम या कॉम्बिनेशनल लॉजिक, और उसमें हमने बेसिक्स देखी थी कि एनालिसिस क्या होता है, सिंथेसिस क्या होता है, तो वो थोड़े से जेनरिक टॉपिक थे। अब हम स्पेशलाइज्ड टॉपिक की तरफ आएंगे और उसमें कुछ कहना चाहिए कि स्टैंडर्ड कॉम्बिनेशनल सर्किट्स होते हैं हमारे पास, इन्हें वन बाय वन डिस्कस करेंगे in today's lecture and coming lectures. ठीक है, तो आज के टॉपिक में हमारे पास है Magnitude Comparator. तो Magnitude Comparator क्या है, जिसे कि नाम ही बता रहा है, ये मैग्नीट्यूड को कंपेयर करता है। ठीक है, मैग्नीट्यूड का वर्ड इसलिए स्पेसिफिकली यहाँ यूज किया गया है, यहाँ पे साइन की बात नहीं हो रही। ठीक है, किसी भी नंबर की अगर बात की जाती है तो नंबर में दो चीज़ें होती हैं, एक चीज़ होती है उसका मैग्नीट्यूड पार्ट और दूसरी चीज़ होती है उसका साइन पार्ट। ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ ये Magnitude Comparator है, यानी ये दो नंबर्स को कंपेयर करेगा या इन अदर वर्ड्स उन नंबर्स को कंपेयर करेगा जिसमें साइन नहीं होता। ठीक है, यानी अनसाइंड नंबर के लिए है बेसिकली। तो Magnitude Comparator is a combinational circuit that compare two numbers. ठीक है, इधर नेम दे दिए, सपोज कर लिया A and B and determines their relative magnitudes. ठीक है, रिलेटिविटी बतानी है। रिलेटिविटी का मतलब क्या है कि तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, या तो वो दोनों नंबर इक्वल हों, ठीक है, या हो सकता है अगर एक रिस्पेक्ट से बात की जा रही है तो ए इक्वल्स टू बी भी हो सकता है, ए ग्रेटर देन बी भी हो सकता है और ए लेस देन बी भी हो सकता है। ठीक है, तो तीन पॉसिबल आउटकम आ सकते हैं अगर मैं दो नंबर्स को कंपेयर करूं। आइदर वो इक्वल होंगे, आइदर एक नंबर दूसरे से बड़ा होगा या फिर उससे छोटा होगा। ठीक है, तो ये हमारा सर्किट है, नीचे इसकी सिंपल सी ब्लॉक डायग्राम है और यहाँ पे सिंपल टू बिट का कंपैरेटर बना हुआ है। ठीक है, बेसिकली अगर देखा जाए तो सर्किट के तीन आउटपुट्स हैं, greater than, equal to and less than, G for greater, E for equal और एल फॉर लेस। ठीक है, तीन आउटपुट्स हैं, लेकिन तीन में से एक बात फॉर श्योर है कि एक वक्त में एक ही हाई होगा। ठीक है, एक ये क्यों कह रहा हूँ मैं एक वक्त में एक ही हाई होगा, क्योंकि अगर नंबर इक्वल है तो वो ग्रेटर नहीं हो सकता, लेस नहीं हो सकता। अगर ग्रेटर है तो वो लेस और इक्वल नहीं हो सकता, और अगर वो लेस है तो वो ग्रेटर और इक्वल नहीं हो सकता। मतलब ये सिनेरियो ही ऐसा है कि इसमें एक वक्त में एक ही पॉसिबिलिटी बनती है। ठीक है, तो आउटपुट पे तो यही बात है, इससे ज़्यादा नहीं। इनपुट पे देखा जाए तो इनपुट पे टू बिट कंपैरेटर है, और अगर आप देखें तो वैसे तो अगर आप ऑब्जर्व करें तो चार इनपुट्स हैं इसके। ठीक है, इसके पास चार इनपुट्स हैं, चार इनपुट्स हैं, A one, A zero, B one, B zero. ठीक है, चार इनपुट्स हैं, लेकिन ये ग्रुप हैं, ठीक है, ए और बी में। ठीक है, मतलब क्या है इस बात से? यानी टू बिट का इसमें एक इनपुट है, उसको अलग से ग्रुप किया हुआ है और टू बिट को अलग से ग्रुप किया हुआ है। और नेम दे दिया है कि ये वाला ग्रुप ए में आती हैं दो इनपुट्स और ये वाले ग्रुप बी में आते हैं। ठीक है? मतलब ये एक हायर ऑर्डर चीज़ है जो एब्स्ट्रैक्शन मैंने क्रिएट की हुई कि इन दो पे जो मैं दूँगा वो अलग नंबर है और इन दो पे जो दूँगा वो अलग नंबर है। यानी ए इज़ एक अलग नंबर है जो कि टू बिट का है, जिसमें ज़ाहिर सी बात है टू बिट का है तो ए ज़ीरो ए वन आ गए, यानी बिट टू की पावर ज़ीरो एंड टू की पावर वन आ गए। इसी तरह मैंने दो अदर इनपुट पे कह दिया ए वालों को मैं बी ट्रीट करूँगा, यानी इस पर जो मैं इनपुट दूँगा वो बी ज़ीरो होगा और बी वन होगा, यानी two to the power zero and two to the power one. लेकिन अगर आप हायर लेवल ऑफ़ एब्स्ट्रैक्शन पे देखें तो इस सर्किट के तीन आउटपुट हैं और चार इनपुट लाइंस हैं, ठीक है? तीन आउटपुट हैं और चार इनपुट लाइंस हैं, ठीक? ये बात क्लियर है कि इसके चार इनपुट्स हैं, लेकिन उनको मैंने ग्रुप किया हुआ है, दो को मैं ए ट्रीट कर रहा हूँ और दो को मैं बी ट्रीट कर रहा हूँ। अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि अगर मैं इसका ट्रुथ टेबल बनाता हूँ तो कितने कॉम्बिनेशन आएँगे उसमें, मतलब कितने वाला के मैप के मैप कह रहा हूँ, सॉरी, ट्रुथ टेबल बनेगा, कितनी रॉज होंगी ट्रुथ टेबल में, अगर मैं ये पूछूँ आपसे कितने कॉम्बिनेशन आएँगे, कितनी रॉज होंगी, क्या बताना चाहेगा? चलिए मैं ही बता देता हूँ, रिकॉल करा देता हूँ। क्योंकि चार इनपुट्स हैं तो चार इनपुट का मतलब है two to the power four, two to the power four means sixteen मेरे पास जो है इसकी रोज आएंगी, क्योंकि फोर इनपुट्स हैं तो फोर इनपुट के लिए जब मैं के अपना ट्रुथ टेबल बनाऊंगा तो ऐसे बनेगा, ठीक है। ए इनपुट्स मैंने बताया था ना चार हैं, यहाँ पे देखो क्लियरली सेपरेट कर दिया गया कि इनपुट कौन से हैं और आउटपुट कौन से हैं। यहाँ पे क्लियरली बता दिया गया ये पोर्शन जो है इस पोर्शन में सारे के सारे इनपुट्स हैं, ठीक है। ये सेपरेशन आप देख सकते हैं और आउटपुट तीन है, इनपुट चार हैं, आउटपुट तीन है, ठीक है। अब इनपुट में जाहिर सी बात है सारे के सारे कॉम्बिनेशन में ट्राई कर देता हूँ, तो सारे के सारे कॉम्बिनेशन मैंने ट्राई कर दिए हैं सिक्सटीन बिट में, फोर बिट में जितने भी आ सकते हैं, starting from zero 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 to one one one. वही वाली बात है, पहले इसमें वही single bit zero one zero one zero one चल रहा है, आप पैटर्न को ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसमें देखें तो दो दो के डिफरेंस से दो जीरो दो वन चल रहा है, इसमें देखें तो चार जीरो चार वन चल रहा है, और इसमें देखेंगे तो इवेंचुअली वही आठ जीरो आठ वन, वही पैटर्न जो हम यूज़ करते आए फोर बिट्स के, ठीक है। तो अप्लाई तो मैं ऐसे ही करूँगा, ठीक है। लेकिन अब इधर देखने वाली बात यह है, थोड़ा सा डिस्टिंग्विश करने के लिए इन पे भी मैं कलर कोडिंग लगा देता हूँ ताकि आप थोड़ा ऑब्जर्व कर सकें कि ये दो कॉलम जो हैं ये मेरा मैंने ट्रीट कर रहा हूँ ए के तौर पे, यानी एक सेपरेट नंबर, और फिर सिमिलरली ये वाले कॉलम को मैं ट्रीट कर रहा हूँ एक सेपरेट नंबर यानी बी ज़ीरो ठीक है? ट्रुथ टेबल तो मैंने बिल्कुल वैसे ही फिल कर लिया, जैसे करता हूँ हमेशा। लेकिन अब जब मैं आउटपुट लिखना शुरू करूँगा तो मैं किस तरह से कंपेयर करूँगा, इसको मैंने ग्रुप करके लिख दिया ताकि आप लोग भी समझ सकें। ठीक है? तो अब मैं कंपेयर कर रहा हूँ वन बाय वन ठीक है? अभी सिर्फ़ बात करते हैं हम इक्वल्स टू की। ठीक है? अभी मैं इक्वल्स टू वाले कॉलम को फिल करना चाह रहा हूँ। किसी और कॉलम को फिल नहीं कर रहा, बल्कि इक्वल्स टू वाले कॉलम को फिल करना चाह रहा हूँ। इस कॉलम की बात कर अब मुझे एक एक करके सारे कॉम्बिनेशन कंपेयर करने स्टार्टिंग फ्रॉम here तो मैंने कंपेयर किया ए वन ए नॉट पे क्या आ रहा है? ज़ीरो ज़ीरो यानी जो मेरा ए नंबर है, उस पर आ रहा है ज़ीरो ज़ीरो और बी पे इस वक्त मेरा क्या आ रहा है? ज़ीरो एंड ज़ीरो अब आपसे मेरा क्वेश्चन ये है कि बताएँ इस वक्त ए और बी इक्वल हैं या नहीं? सिर्फ़ मैं ये पूछना चाह रहा हूँ इक्वल हैं या नहीं? इतना सा सवाल है। ए पर भी ज़ीरो ज़ीरो आ रहा है बी पर भी ज़ीरो ज़ीरो आ रहा है। तो इसमें ए और बी इक्वल हैं या नहीं? इक्वल है। तो इक्वल है तो इसी वजह से मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया? वन लिख दिया। ठीक है, क्योंकि मैं इक्वल वाला कॉलम फिल करना चाह रहा हूँ तो इक्वल है तो मैंने यहाँ पे वन लिख दिया। सिमिलरली मैंने इस कॉम्बिनेशन को चेक किया। इस वक्त ए पर आ रहा है ज़ीरो ज़ीरो लेकिन बी पर आ रहा है ज़ीरो वन। ठीक है, मैं कंपेयर करा रहा हूँ ए वन को बी वन से और ए नॉट को बी नॉट से, और दोनों का ट्रू होना ज़रूरी है, यानी दोनों का सेम होना ज़रूरी है इक्वल होने के लिए। इक्वल होने के लिए ए वन का बी वन से मैच होना ज़रूरी है और ए नॉट का बी नॉट से मैच होना ज़रूरी है, यानी इन अदर वर्ड्स ए का बी के साथ एग्जैक्टली मैच होना ज़रूरी है। तो इस वक्त ए की बात की जाए तो ए पर कॉम्बिनेशन आ रहा है ज़ीरो ज़ीरो और बी की बात की जाए तो बी पर कॉम्बिनेशन आ रहा है ज़ीरो वन। तो क्या ये इक्वल है? जी क्लास नॉट इक्वल. तो नॉट इक्वल थे तो इसलिए मैंने यहाँ पे ज़ीरो प्लेस कर दिया। सिमिलरली जब थर्ड कॉम्बिनेशन को मैंने चेक किया तो उधर भी यही सिचुएशन थी, zero zero and one zero, ये भी नॉट इक्वल है। फिर फोर्थ कॉम्बिनेशन चेक किया zero zero and one one, ये भी नॉट इक्वल है। फिर मैंने ये वाला कॉम्बिनेशन चेक किया zero one and one zero, ये भी zero one and zero zero, ये भी नॉट इक्वल है। फिर कॉम्बिनेशन आया ज़ीरो वन ज़ीरो वन, इस कॉम्बिनेशन की बात कर रहा हूँ। इस कॉम्बिनेशन में ए पर आ रहा है ज़ीरो वन, बी पर भी आ रहा है ज़ीरो वन, क्या ये इक्वल है?
ये इक्वल है, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन एग्जैक्टली इक्वल है, तो यहाँ पर भी मैंने वन प्लेस कर दिया। और सिमिलरली इसी तरह मैंने वो कॉम्बिनेशन ढूंढे कि जहाँ पे ए वाले कॉलम्स में और बी वाले कॉलम्स में सेम रिजल्ट आ रहा है। तो ये बड़ा आसान तरीका है, मुझे एक एक करके सबको टेस्ट करने की जरूरत नहीं है। मैं, मुझे पता है कि ज़ीरो वन यहाँ पे देखें चारों ज़ीरो वन होते हैं, तो इन चार में एक ही ऐसा कॉम्बिनेशन होगा जिसमें क्या होगा, इक्वल निकलेगा, ये ज़ीरो वन वाला कॉम्बिनेशन। फिर इसी तरह अगला कॉम्बिनेशन जो होता है वो वन ज़ीरो का होता है, चार वन ज़ीरो आएंगे और वन ज़ीरो में मैंने इसके अगेंस्ट चेक किया तो सिर्फ यहाँ पे वन ज़ीरो आता है, तो यही वाला कॉम्बिनेशन ऐसा है कि जिस पे इक्वल निकलेंगे तो यहाँ पर वन आ गया। सिमिलरली मैंने लास्ट वाला जब चेक करूँगा तो इसमें चारों वन आ रहे हैं, वन वन आ रहे हैं, और इस वन वन को इधर जब चेक करूँगा तो सिर्फ ये वाली रॉ में वन वन आता है, तो इस वजह से सिर्फ यहाँ पर वन आएगा। तो ये चार जगह वन आएंगे और यहाँ पे देखा जाए तो दूसरे वाले हिस्से पे आ रहा था और यहाँ पे देखा जाए तो सबसे टॉप वाले पे आ रहा था, ठीक है। तो इन सोलह कॉम्बिनेशंस में सिर्फ चार ही ऐसे कॉम्बिनेशन है जहाँ पर मेरा इक्वल्स टू का आउटपुट वन होगा, बाकी सब जगह पे क्या होंगे, जीरो होंगे, ठीक है। क्योंकि आप देख सकते हैं ट्रुथ टेबल से सिर्फ चार ही ऐसे कॉम्बिनेशन निकल रहे हैं जहां पर ए पर आने वाले नंबर्स या इनपुट्स बी पर आने वाले इनपुट से मैच होते हैं, ठीक है। तो ये बात क्लियर है कि इस इन चार कॉम्बिनेशंस पे सिर्फ जो है वन वन आएगा, बाकी सब पर जीरोस आएंगे इक्वल्स टू के कॉलम में। तो यहाँ पे ज़रा फीडबैक रिक्वायर्ड है, मुझे बताइए कि इक्वल्स टू का कॉलम फिल करना समझ में आया आप लोगों को? ठीक है, गुड। तो मैं इक्वल्स टू हो गया तो इसे क्लियर कर देता हूँ। अब अब हम बात कर लेते हैं कि से मैं ग्रेटर देन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। मैं इन दो कॉलम से फोकस नहीं करूँगा। अच्छा, ग्रेटर देन का मतलब ये है कि ए ग्रेटर देन बी, ठीक है, ए ग्रेटर देन बी। अगर मैं वही बात है चार चार की पेयर में इसको ब्रेक करके करता हूँ तो इन चार में मेरे पास ए हमेशा जीरो जीरो आ रहे हैं, ठीक है। और इधर चेक करूं तो इधर जीरो जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो जीरो आता है, फिर जीरो वन आता है, फिर वन जीरो आता है, वन वन आता है। ये चारों कॉम्बिनेशन ऐसे हैं जो इस वक्त ए से ग्रेटर हैं या इक्वल हैं, यानी बी is greater than और इक्वल्स टू ए आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी ऐसा कॉम्बिनेशन नहीं है जिसमें ए की वैल्यू बड़ी हो सके, क्योंकि ए में जीरोज आ रहे हैं, बी में जीरो जीरो आएगा तब भी ग्रेटर नहीं है, तब तो इक्वल होगा। तो इक्वल तो मैं चेक नहीं कर रहा अभी, तो मैं चेक कर रहा हूँ ग्रेटर देन, तो इधर भी ग्रेटर देन जीरो, इधर भी ग्रेटर देन ज़ीरो इधर भी ग्रेटर देन ज़ीरो इधर भी ग्रेटर देन ज़ीरो क्या greater than zero A greater than B ठीक है? यहाँ पर भी देखा जाए तो ए ग्रेटर देन बी नहीं है। यहाँ पे कंपेयर करूँ तो यहाँ पे भी ए ग्रेटर देन बी नहीं है। अच्छा मैं एक एक करके कर लेता हूँ। यहाँ पे भी ए ग्रेटर देन बी नहीं है। फिर इसको चेक करता हूँ तो यहाँ पे भी ए ग्रेटर देन बी नहीं है। यहाँ पे चेक करता हूँ तो यहाँ पर भी ए ग्रेटर देन बी नहीं है। यहाँ पे चेक करता हूँ तो यहाँ पे भी ए ग्रेटर देन बी नहीं है, क्योंकि ए की वैल्यू है ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो सबसे छोटा कॉम्बिनेशन है। तो बी में जो सारे कॉम्बिनेशन आ रहे हैं या तो वो इक्वल हैं या ए से बड़े हैं। तो ए ग्रेटर देन बी वाली जगह पे सारे इस जगह पे क्या आ जाएंगे, ज़ीरो जी आ जाएंगे। ये बात समझ में आई कि सारे ज़ीरो क्यों लिखें, क्योंकि कोई भी कॉम्बिनेशन ऐसा नहीं मिल रहा कि जहाँ पर ए की वैल्यू बड़ी हो बी से, ठीक है। लेकिन अब अगर यही काम मैं यहाँ पे करना शुरू करता हूँ, यानी इन चार कॉम्बिनेशंस पे, ठीक है, मैं इन चार कॉम्बिनेशन को चेक कर रहा हूँ, तो यहाँ पे जब मैं चेक करता हूँ तो ए की वैल्यू ध्यान रहे क्या है, इस वक्त ज़ीरो वन है। Zero one means one, actually it is equivalent to magnitude of one. In quotes का मतलब पता है ना आपको, ज़ीरो ज़ीरो का मतलब ज़ीरो, ज़ीरो वन का मतलब वन, वन ज़ीरो का मतलब टू एंड वन वन का मतलब थ्री, ठीक है। तो इसमें पॉसिबली चार ही नंबर आएंगे, ज़ीरो वन टू थ्री, क्योंकि टू बिट में इससे ज़्यादा नंबर नहीं आ सकते। अच्छा, अब जब मैं कंपेयर करता हूँ, देखें इसको इससे कंपेयर किया तो इस वक्त ए की वैल्यू है ज़ीरो वन यानी वन और बी की वैल्यू है ज़ीरो ज़ीरो यानी ज़ीरो। तो ए पर वन, बी पर ज़ीरो, तो क्या इस वक्त ए ग्रेटर देन बी है? ए पर वन है, A is equals to one and B equals to zero, क्या इस वक्त ए ग्रेटर देन बी है? Yes, A greater than B है, तो इसलिए यहाँ पे देखिए मैंने क्या रख दिया, वन लिख लिया, ठीक है। अभी हम इक्वल्स टू और लेस देन के कॉलम्स को नहीं देख रहे हैं, सिर्फ ग्रेटर देन पे फोकस कर रहे हैं और इसी तरह सॉल्व होता है एक एक करके कॉलम वाइज। तो यहाँ पे मुझे ये पता लग गया कि ए में वन आया हुआ है और बी में आया हुआ है ज़ीरो, तो डेफिनेटली ये वाला कॉम्बिनेशन में ए बड़ा है बी से। इस कॉम्बिनेशन पे अगर चेक करता हूँ तो अब बी पर भी वन आ गया, ए भी वन है बी भी वन है, क्या ए ग्रेटर देन बी है? नो। अब ए पर वन है और बी पर टू है, क्या इस वक्त ए ग्रेटर देन है? नो। इस कॉम्बिनेशन पे चेक करता हूँ तो ए पर वन है, बी पर थ्री, बी पर टू है, सॉरी बी पर थ्री है, क्या इस वक्त ए ग्रेटर देन बी है? नो। तो इसलिए तीनों आप देख रहे हैं आ गए ज़ीरो। सिर्फ एक ही कॉम्बिनेशन ऐसा बना जिसमें ग्रेटर था, बाकी सब में आ गए ज़ीरो। ठीक हो गया, ये फिल करना आ गया। अब इसी तरह मुझे नेक्स्ट फोर को चेक करना है, फिर से इनको हटा देता हूँ ताकि क्लैरिटी रहे। अब यही काम मैंने नेक्स्ट फोर कॉम्बिनेशन के लिए किया जहाँ पे ये सेम रहने वाला है ए। अब ध्यान रहे ए पर आ रहा है टू, यानी वन ज़ीरो, वन ज़ीरो का मतलब है टू। और जब मैंने टू ए पर टू है और बी पर ज़ीरो कंपेयर किया तो क्या ए ग्रेटर देन बी है?
यस, ए टू है, बी ज़ीरो है, तो यहाँ ग्रेटर देन था तो मैंने यहाँ पे लगा दिया वन। फिर मैंने चेक किया इस कॉम्बिनेशन के साथ, ए पर टू है, बी पर वन है, तो इस वक्त क्या ए ग्रेटर देन बी है? यस, तो मैंने यहाँ पे भी वन लगा दिया। यहाँ चेक किया, ए पर भी टू है, बी पर भी टू है, क्वेश्चन मेरा क्या है, क्या ए ग्रेटर देन बी है? नो, इक्वल हो रहा है ना ये तो, तो ये ग्रेटर देन में तो जीरो आ जाएगा। और सिमिलरली इसके बाद वाला कॉम्बिनेशन में देखा जाए तो ए पर टू है, बी पर थ्री है, तो ये भी जीरो, ठीक है, तो ये फिल हो गया। फिर इसी तरह मुझे आखिर के लास्ट फोर हैं उनको चेक करना है, उनको भी चेक कर लेते हैं। तो लास्ट फोर को चेक करने के लिए फिर मुझे क्या करना है कि इनको ग्रुप करता हूँ। अब ए के पास सबसे बड़ा नंबर आया हुआ है थ्री, जो मैक्सिमम आ सकता है टू में, तो अब देखिएगा हमारे पास ज़्यादातर वैल्यूज में ग्रेटर आ जाए। ए पर थ्री, बी पर जीरो, क्या ए ग्रेटर देन बी है? यस, तो मैंने वन लगा लिया। ए पर थ्री, बी पर वन, क्या ए ग्रेटर देन बी है? यस, फिर से मैंने यहाँ पे वन लगा दिया। ए पर थ्री एंड बी पर टू, क्या ए ग्रेटर देन बी है? यस, अगेन, तो मैंने यहाँ पर भी वन लगा। ए पर थ्री एंड बी पर भी थ्री, क्या ए ग्रेटर देन बी है? नो, इक्वल है पर ग्रेटर नहीं है, तो यहाँ पे जीरो आ गया। तो इस तरीके से मैंने अपना ग्रेटर देन वाला कॉलम चार चार के पेयर करते हुए फिल कर लिया, ठीक है। तो आप भी अगर करें तो प्रॉब्लम को इसी तरह ब्रेक करके सॉल्व किया करें। तो इस तरीके से ग्रेटर देन का कॉलम फिल हो गया। तो अब लास्ट हमने हमारे पास बचा है लेस देन का कॉलम, इक्वल्स टू का भी हमने फिल कर लिया है, ग्रेटर देन का भी हमने फिल कर लिया है, बचा है हमारे पास लेस देन का। तो मैं इसे क्लियर करता हूँ, लेस देन पे फोकस कर लेते हैं। तो लेस देन पे फोकस का मतलब ये है कि अब मैं इसे सॉल्व करने जा रहा हूँ, बाकी दो कॉलम्स को मैं नहीं देखूंगा। तो इसके लिए भी मैं वही तरीके का यूज़ करूंगा जो मैंने ग्रेटर देन के लिए यूज़ किया, चार चार करके पेयर करता हूँ। अब मुझे देखना है ए लेस देन बी, तो लेस देन के लिए भी हम बिल्कुल वैसे ही करेंगे कि फोर फोर के ग्रुप बना के इसको टेस्ट करते हैं। तो जब मैं चेक करता हूँ ए के रिस्पेक्ट से, तो अब ए में ध्यान रहे कि सब जीरोस हैं, ठीक है, और अब मैं सिर्फ और सिर्फ इस कॉलम की बात कर रहा हूँ, इस लेस देन वाले कॉलम की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक एक करके अगर मैं कंपेयर करता हूँ, मुझे कंक्लूड क्या करना है कि ए लेस देन बी है या नहीं, ठीक है, ए के रिस्पेक्ट से बात हो रही है। तो ए ज़ीरो है, बी क्या है यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो है, क्या ए लेस देन बी है? ए भी ज़ीरो है, बी भी ज़ीरो है, तो क्या ए लेस देन बी है?
जी क्लास क्या ए लेस देन बी है? नो ठीक है तो यहाँ पे मैंने ज़ीरो ही प्लेस कर दिया। अब इस कॉम्बिनेशन पे चेक कर रहा हूँ तो ए स्टिल ज़ीरो है बी पर आ गया है one A zero B one तो इसमें बताइए क्या ए लेस देन बी है? Yes A less than B है तो मैंने यहाँ पे वन प्लेस कर दिया। अब ए पे स्टिल ज़ीरो है बी पर आ गया है टू क्या ए लेस देन बी है? ए ज़ीरो बी टू क्या ए लेस देन बी है? यस तो स्टिल फिर से यहाँ पर आ गया वन अब बी पर हो गया वन वन यानी ए ज़ीरो है बी थ्री है, क्या ए लेस देन बी है? यस तो यहाँ पे एक और आ गया वन ठीक है? इसी तरह फिर अब मैं नेक्स्ट फोर को पेयर करता हूँ इसके साथ, और नेक्स्ट फोर के लिए मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया, यहाँ से लेकर यहाँ तक। फिर से चेक किया ए इस वक्त अब ध्यान रहे वन है। ए वन है बी ज़ीरो है, क्या ए लेस देन बी है? नो ए वन है बी को भी वन कर दिया, क्या ए लेस देन बी है? नो तो ये दोनों आ गए ज़ीरो ए वन है, लेकिन बी इस वक्त टू है। बी बड़ा हो गया ए छोटा है तो ए लेस देन बी है तो यहाँ पे आ गया वन फिर स्टिल ए वन है बी की वैल्यू हो गई थ्री तो इस वक्त क्या होगा? ए लेस देन बी होगा, क्योंकि ए की वैल्यू है वन और बी की वैल्यू है थ्री ठीक है? फिर इसी तरह मैं नेक्स्ट फोर इनको कंसिडर करता हूँ, जिसमें सारों में क्या है ए की वैल्यू टू है। तो ए की वैल्यू टू है तो सिर्फ़ एक ही कॉम्बिनेशन ऐसा होगा कि ए लेस हो सके जब मेरे पास बी पर थ्री आ जाए। तो आप चेक कर सकते हैं ए ज़ीरो ज़ीरो हो, तब भी ए बड़ा है ए ज़ीरो वन हो, यानी वन हो तब भी ए बड़ा है ए वन ज़ीरो हो तब भी ए बड़ा ना सही बराबर है, लेकिन लेस देन नहीं है। लेकिन जब बी पर थ्री आ जाता है तो ही वाहिद वो कॉम्बिनेशन है कि जिस पर मेरे पास लेस देन आएगा, बाकी किसी भी कॉम्बिनेशन पे लेस देन नहीं आएगा, बाकी सारे जीरोस और सिमिलरली लास्ट वाले में तो अब आप देख ही सकते हैं कि ए में सब में थ्री आ रहा है तो कोई भी ऐसा कॉम्बिनेशन नहीं आएगा कि क्योंकि मैक्सिमम नंबर थ्री हो सकता है और मैक्सिमम इसके पास है तो चाहे मैं कोई सा भी कॉम्बिनेशन ट्राई कर लूँ ए लेस देन बी नहीं हो सकता। ज़ीरो से कंपेयर कराऊँगा तब भी नहीं होगा वन से कराऊँगा तब भी नहीं होगा टू से कराऊँगा तब भी नहीं होगा और थ्री से कराऊँगा तो तब भी। तो इसलिए लास्ट कॉम्बिनेशन में सारे के सारे यहाँ पर ज़ीरो आ गए।
ठीक है? तो अगर आप कंपेयर करें तो बिल्कुल रिवर्स में चल रहा है, यानी इसके चारों ज़ीरो आखिर वाले कॉम्बिनेशन में है और ग्रेटर के चारों ज़ीरो पहले वाले कॉम्बिनेशन में थे। ठीक है? फिर अगर इस वाले को चेक करें तो इसमें सिर्फ़ एक वन आया था नेक्स्ट फोर में, इसमें लास्ट फोर में एक वन आया है। यानी मैं इनका कोरिलेशन अगर आपको दिखाना चाहूँ तो ये देखें, इसके शुरू के चार में ज़ीरो है तो इसके आखिर के चार में ज़ीरो है, ग्रेटर देन और लेस देन को कंपेयर करा रहा हूँ। इसके आखिर के चार में तीन वन है, एक ज़ीरो है, इसके देखें आखिर के चार में शुरू के चार में तीन वन है, एक ज़ीरो है। और इस वाले में इसका देखा जाए तो एक ही वन है तो इस वाले में भी देखा जाए इसका एक ही वन है, यानी बिल्कुल रिवर्स ऑर्डर में चल रहा है। इसमें दो वंस हैं, दो जीरोस हैं, इसके इसमें दो वंस हैं, दो जीरोस हैं। तो ग्रेटर देन और लेस देन आपको वैसे भी पता है कि एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, तो यहाँ पर भी अपोजिट से ही चल रहे हैं। तो इस तरीके से हमने ये ट्रुथ टेबल फिल कर लिया with respect to our inputs. जो हमारे इनपुट्स थे इस वक्त थे क्या, दो नंबर्स हैं टू टू बिट्स के, ठीक है, हैं एक्चुअली चार इनपुट्स, लेकिन वो ब्रेक हुए हैं दो ग्रुप्स में, एक ग्रुप में दो इनपुट्स आ रहे हैं और दूसरे ग्रुप में दो इनपुट्स आ रहे हैं, और उनके रिस्पेक्ट से हमने ये मतलब कहना चाहिए कि यूज़र को ये बताएंगे कि दो इनपुट्स पे आप ए अप्लाई करेंगे और इन दो इनपुट्स पे बी अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने अपनी लॉजिक डिसाइड की और इस तरीके से हमने तीन आउटपुट जनरेट किए जो कि हैं ए ग्रेटर देन बी बताएगा या ए लेस देन बी बताएगा या ए इक्वल्स टू बी बताएगा। तो ट्रुथ टेबल फिल करना समझ में आया सबको? क्योंकि ट्रुथ टेबल हो जाएगा तो बाकी आसान है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अब मुझे अगर सॉल्व करना है for A equals to B, मुझे ए इक्वल्स टू बी का सर्किट बनाना है तो इक्वेशन चाहिए, और इक्वेशन कैसे आ सकती है, यूजिंग के मैप भी आ सकती है और यूजिंग एल्जेब्रिक मैनिपुलेशन भी आ सकती है। के मैप से आप सॉल्व करेंगे तो आपको के मैप में कोई फ़ायदा नहीं होगा इसका, क्योंकि कोई भी ग्रुप नहीं बनेगा, तो चारों की चारों टर्म एज it is आ जाएंगी, चारों की चारों टर्म एज it is ही आपके आंसर में आ जाएंगी। चारों टर्म आप देख सकते हैं कौन सी हैं। पहली ये वाली टर्म है जिसमें सारे के सारे कॉम्प्लीमेंटेड हैं, तो ए वन का बार, ए जीरो का बार, बी वन का बार, बी जीरो का बार। दूसरी टर्म कौन सी है, दूसरी टर्म ये वाली है, इसको चेक करें तो क्या है, ए वन का बार ए जीरो, बी वन का बार बी जीरो, ये भी एज it is आ गई। और फिर तीसरी टर्म कौन सी है, वन जीरो वन जीरो वाली, यानी ए वन ए जीरो का बार, बी वन बी जीरो का बार, ठीक है। और लास्ट टर्म कौन सी है आपके पास जिसमें सारे इक्वल हैं, वो ये वाली है, यानी A one A naught B one B naught. तो ये चारों टर्म आप देख रहे हैं एज it is लिखी हुई, के मैप से कुछ सिंप्लीफिकेशन नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? आप इसका के मैप करने की कोशिश करेंगे तो कोई भी ग्रुप नहीं बनेगा, ग्रुप नहीं बनेगा तो आप इंडिविजुअली ऐसे ही उठा लेंगे, तो हर टर्म में चार चार लिटरल्स होंगे।
तो के मैप से इसे सॉल्व करने में कोई फ़ायदा नहीं है। हाँ, लेकिन अल्जेब्रिक मैनिपुलेशन का जैसा कि बताया गया काफ़ी ओपन एंड है। अच्छा, एक बात क्लियर कर दूं, के मैप से जो आंसर है वो सिंप्लीफाइड है, उससे ज़्यादा सिंप्लीफाई हो नहीं सकता। ये बात ध्यान रखें कि के मैप से जब भी आप सॉल्व करते हैं, अगर उसके बाद कोई चीज़ मज़ीद रिड्यूस हो रही है तो आपने के मैप का सोल्यूशन सही नहीं किया। के मैप का रिजल्ट फाइनलाइज होता है, उसमें मज़ीद सिंप्लीफिकेशन की गुंजाइश नहीं होती, ठीक है। अगर है तो इसका मतलब आपने गलती की है, ठीक है। अब मैं एक और बात क्लेरिफाई कर देता हूँ कि सिंप्लीफिकेशन से क्या मुराद है। सिंप्लीफिकेशन से मुराद है एब्जॉर्प्शन, यूनिफाइंग थ्योरम, यानी लिटरल का कट जाना, कम हो जाना, लिटरल्स कम होने की बात की जा रही है सिंप्लीफिकेशन में, जबकि आप उसकी फॉर्म को रीअरेंज कर सकते हैं, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन नहीं कहलाती, वो चीज़ कहलाती है ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, जो कि अभी मैं करने वाला हूँ। नीचे अगर देखें तो अलजेब्रिक मैनिपुलेशन से भी अगर मैं सॉल्व करता हूँ, जाहिर सी बात है कि मैप में जो इनपुट था वही आउटपुट था, कोई फर्क नहीं पड़ा, तो अलजेब्रिक मैनिपुलेशन का इनपुट भी यही है। लेकिन अलजेब्रिक मैनिपुलेशन में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि मैं अपनी इक्वेशन को ट्रांसफॉर्म कर सकता हूँ अपनी मर्जी के गेट के अंदर, ठीक है। मेरा इस वक्त कोशिश क्या है कि मैं इसको एक ए, ए, कहना चाहिए कि किसी गेट की फॉर्म में ले आऊँ, एंड गेट बन जाए और बन जाए, लेकिन यहाँ पे बन रहा है देखा जाए तो ज़ॉर गेट, जो कि एक नॉन गेट है। तो ये कोशिश मैं क्यों कर रहा हूँ ये भी आपको थोड़ी देर में बता दूंगा, क्योंकि ए, मेरे पास आंसर इसका आया हुआ है और मैं उस आंसर को अटेन करने के लिए अलजेब्रिक मैनिपुलेशन कर रहा हूँ, ठीक है। तो अलजेब्रिक मैनिपुलेशन से भी आप देखेंगे सिंप्लीफिकेशन नहीं होगी, सिर्फ ट्रांसफॉर्मेशन होगी, क्योंकि इसमें कुछ भी कैंसिल आउट नहीं होगा, मैं कोई यूनिफाइंग थ्योरम नहीं लगाऊंगा, कोई एब्जॉर्प्शन नहीं लगाऊंगा, मेरे जितने लिटरल हैं वही रहेंगे, लेकिन बस उनकी फॉर्म ऑफ रिप्रेजेंटेशन चेंज हो जाएगी। यहाँ पे सिंपल एसओपी लगी हुई है, यानी एंड प्लस और हो रहा है, लेकिन मैं इवेंचुअली उसे ज़ॉर की फॉर्म में ले आऊँगा। खैर, हो क्या रहा है, कॉमन ले लिया मैंने शुरू की दो टर्म्स में। शुरू की दो टर्म्स में क्या कॉमन ले लिया मैंने, ए वन का बार और बी वन का बार कॉमन ले लिया, तो बचा क्या मेरे पास, ये बच गया ए नॉट का बार बी नॉट का bar plus A naught B naught. अब अगर आपको याद हो ये वाला फॉर्मूला जो अंदर लिखा हुआ है ये किसी चीज़ के इक्विवेलेंट होता है, ये किस चीज़ के इक्विवेलेंट होता है, चलें उस पर बाद में आते हैं, अभी नहीं आ रहे। इसमें अगर मैं कॉमन लेता हूँ आगे की दो टर्म्स में तो ये कॉमन आता है ए वन बी वन, ठीक है, A one B one common आ जाएगा। A one B one common ले लूंगा तो इधर भी मेरे पास एग्जैक्टली यही बच रहा है कि ए नॉट बी नॉट का बार और ए नॉट बी नॉट, ठीक है। मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। तो अगर ध्यान दिया जाए तो यहाँ पे भी ये टर्म और ये वाली टर्म एग्जैक्टली सेम है। अब अगर ये एग्जैक्टली सेम है तो इसको भी मैं कॉमन निकाल सकता हूँ। तो इस टर्म को मैंने कॉमन निकाल लिया ये, ठीक है, मैंने स्क्वायर ब्रैकेट लगा के ये क्लैरिफाई किया कि देखिए ये मैंने कॉमन निकाला हुआ है, ठीक है। अब कॉमन निकाल लेता हूँ तो मेरे पास कौन कौन सी टर्म रह जाएंगी, ए वन बी वन का bar plus A one B one तो ये देखें, यही लिखा हुआ है ए वन बी वन का bar plus A one B one ठीक है? अब भले से मैं ब्रैकेट हटा दूँ कोई, क्योंकि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ये जो आप इक्वेशंस देख रहे हैं, ये एक्चुअली कहलाती हैं एक्स नॉर की इक्वेशन ठीक है? एक्स नॉर की इक्वेशन अगर एक्स नॉर गेट को आप रिविजिट करें तो आप देखेंगे कि उसमें ऐसे ही लिखा होता है कि ए बार बी बार मैं यहाँ पे लिख के भी बता देता हूँ कि एक्स नॉर एक्चुअली होता है A B plus A bar B bar ये एक्चुअली होता है एक्स नॉर ठीक है? इसी तरह हमारे पास जॉर भी होता है, वो होता है ए बी ए बी का बार प्लस ए बार बी ये होता है मेरे पास जॉर ठीक है? अगर दोनों इक्वेशन को आप ध्यान से देखें तो आपको कुछ पैटर्न नज़र आ रहा है। वो पैटर्न ये है कि ए एक्स नॉर में एक तरफ़ दोनों नॉन कॉम्प्लीमेंटेड हैं और दूसरी तरफ़ दोनों कॉम्प्लीमेंटेड हैं। जबकि जॉर में देखा जाए तो एक तरफ़ ए नॉन कॉम्प्लीमेंटेड के साथ बी कॉम्प्लीमेंटेड है और दूसरी साइड पे ए कॉम्प्लीमेंटेड के साथ बी नॉन कॉम्प्लीमेंटेड ठीक है? तो ये ये एक चीज़ आ गई। अच्छा अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ? यहाँ पे ये करने वाला हूँ कि एक्स नॉर और जॉर गेट की आपको डिफरेंस पता है? आपको पता है कि X XOR is actually equivalent to not या मैं इधर लिख लेता हूँ X NOR is actually equivalent to not of XOR ये बात भी हम प्रूव कर चुके हैं। बिल्कुल फंडामेंटल गेट्स वाले टॉपिक में टू इनपुट्स के लिए टू टू इनपुट के जब हमने ट्रुथ टेबल कंपेयर किया था तो हमने देखा था जॉर और एक्स नॉर का बिहेवियर बिल्कुल अपोजिट था। और इसीलिए तो एक्स नॉर में एन लगा हुआ है, क्योंकि जॉर का अपोजिट है। ऐसा ही है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो इक्वेशन नीचे इस फॉर्म में लिखी हुई हैं, ये जो इस वक्त इक्वेशन लिखी हुई है, ये एक्स नॉर के फॉर्मेट में लिखी हुई है। अगर मैं इसको जॉर में कन्वर्ट करना चाहूँ तो सिंपली मैं क्या कर सकता हूँ? जॉर कर सकता हूँ और उसके ऊपर लगा देता हूँ ये कॉम्प्लीमेंट ये देखें यहाँ जो कॉम्प्लीमेंट लगा हुआ है। इसी तरह ये बाद वाली को भी मैंने यही किया, इसके ऊपर लगा दिया मैंने जॉर और ये लगा दिया कॉम्प्लीमेंट ठीक है? डजेंट मैटर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं एक्स नॉर में भी लिख सकता हूँ, मैं जॉर में भी लिख सकता हूँ। लेकिन एक्स नॉर का सिंबल जो था मेरे पास नहीं था यहाँ पे पीपीटी में तो मैंने जॉर कर दिया। लेकिन एक्स नॉर का सिंबल जो होता है वो होता है प्लस लगा हुआ है इसमें जॉर के अंदर तो उसके अंदर डॉट होता है सेंटर में। ठीक है? तो इवेंचुअली डजेंट मैटर कि जॉर में लिखूँ एक्स नॉर में एक ही बात है। uh, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ कंक्लूड कर ली हमने। क्या चीज़ कंक्लूड कर ली कि फाइनल रिज़ल्ट अगर देखा जाए तो क्या आ रहा है कि ए वन बी वन का X NOR dot A not B not का एक्स नॉर और एक्स नॉर का मतलब क्या होता है कि दोनों बिट्स का सेम होना ज़रूरी है आउटपुट को वन करने के लिए। यही बात है ना? एक्स नॉर को रिकॉल करें, एक्स नॉर की खास बात क्या थी? दोनों बिट्स सेम आती थी, यानी दोनों इनपुट सेम होते थे तो वो रिजल्ट देता था वन। तो यहाँ पे भी बिल्कुल वैसा ही है, ए not be not अगर सेम होंगे तो वन जनरेट करेगा और ए वन बी वन भी सेम होंगे तो वो वन जनरेट करेगा। और यही तो हमें चाहिए। इक्वल्स टू के लिए क्या ज़रूरी है? इक्वल्स टू के लिए ज़रूरी है कि ये भी वन जनरेट करे, ये भी वन जनरेट करे, और वन और वन का जब मैं डॉट लूँगा तो वो आएगा मेरे पास वन, यानी एंड करना है। तो एक्स नॉर गेट ये बता रहा है कि हर रिलेटिव बिट का एक्स नॉर करें आप और सारे एक्स नॉर का रिजल्ट को एंड कर दें। अगर सारे वन आएंगे तो इसका मतलब है सारी बिट्स एक ही जैसी थी, क्योंकि सेम बिट पे ही एक्स नॉर मुझे क्या देता है, वन देता है। तो इस वक्त मैं सिर्फ टू बिट का कर रहा हूँ, तो टू बिट का मतलब ये है कि बी बी not वाली ए नॉट से मैच होनी चाहिए और बी वन वाली ए वन से मैच होनी चाहिए, तभी मैं कह सकूंगा कि नंबर इक्वल है। ठीक है ना, ये बात समझ रहे हैं ना कि देखिए मैं इसको कंपेयर कराता हूँ इससे, यानी ये दोनों सेम हो, और सिमिलरली मैं कंपेयर करा रहा हूँ इस वाली बिट को इस वाली बिट से, और ये भी मैं कह रहा हूँ सेम हो। अगर ये दोनों दोनों सेम हो, यानी ए वन बी वन के इक्विवेलेंट हो और ए not be not के इक्विवेलेंट हो, तभी मैं कहता हूँ कि मेरा आउटपुट वन है। सेम केस यहाँ पर भी, आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं कि मैं यहाँ पे कंपेयर कराता हूँ ए not a one को बी वन से, तो सेम होना ज़रूरी, डजेंट मैटर वन वन हो, डजेंट मैटर जीरो जीरो। तो ये देखें दोनों जीरो जीरो सेम है, इसको चेक करें तो ये वन वन सेम है। तो इस केस में भी आप देख सकते हैं कि मेरा रिजल्ट आ रहा है वन। इसी तरह तीसरा केस भी चाहें तो आप चेक कर लें, वन और वन ये भी सेम है, और ज़ीरो और ये भी ज़ीरो, तो ये भी सेम है, तो इस वजह से यहाँ पे भी आ रहा है वन। और लास्ट वाले में भी ये वाला मैं कंपेयर करा रहा हूँ इससे। ठीक है, हमने प्रूफ तो कर लिया है, मैं आपको सिर्फ ये बात बताना चाह रहा हूँ रिवर्स इंजीनियरिंग करके कि देखें ऐसा ही हो रहा है। इक्वेशन जो मेरी निकल कर आई है वो मुझे कह रही है एक्स नॉर करें आप रिलेटिव पोजिशनल पोजीशंस का, यानी ज़ीरो वाले का ज़ीरो से, वन वाले का वन से, और दोनों का एक्स नॉर जो है वो वन आना चाहिए। और एक्स नॉर का मतलब ही यही होता है कि दोनों बिट सेम होंगी तो वन आएगा, डिफरेंट होंगी तो ज़ीरो आएगा। तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि हमने जब यहाँ पे सॉल्व किया तो इवेंचुअली जो मेरा रिजल्ट है वो एक्स नॉर बन गया। ठीक है, इवेंचुअली जो मेरा रिजल्ट है वो एक्स नॉर बन गया। यानी मेरी इस इक्वेशन को अगर मैं सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो वो है A one X NOR B one dot A zero X nor B zero ये है मेरी इक्वेशन फॉर टू बिट ठीक है? जिसमें मैं ए नॉट को बी नॉट के साथ एक्स नॉर करके देखूँगा ए वन को बी वन के साथ एक्स नॉर करके देखूँगा और सो ऑन से अगर मेरे पास फोर बिट होती तो इक्वेशन मेरी क्या होती, कोई बताएगा? चैट बॉक्स में मुझे कोई इक्वेशन बता दे, अगर मेरे पास फोर बिट्स के इनपुट होते हैं, यानी A naught A one A two A three B naught B one B two B three तो इस केस में कोई मुझे बताएगा कि इक्वेशन ऑफ इक्वल्स टू क्या आती है मेरे पास? जी क्लास चैट बॉक्स में बताइए। जी क्लास काफ़ी सिंपल सा सवाल है। अभी मैंने पूरा आइडिया दे दिया ना आपको कि अगर मुझे इक्वल बताना है तो ए नॉट का बी नॉट से मैच होना ज़रूरी है ए वन का बी वन से मैच होना ज़रूरी है। अगर मैंने इसमें एडिशन कर दी ए टू और ए थ्री की बी टू और बी थ्री की तो ऑब्वियस ही बात है उसमें फिर ए टू का बी टू के साथ मैच होना ज़रूरी है और ए थ्री का बी थ्री के साथ मैच होना ज़रूरी है। यानी इक्वेशन में सिंपली क्या होगा, मैं एक्सटेंड करता जाऊँगा ए बिल्कुल same X nor X nor X nor करता हूँ। चलें खैर अभी अगर बात नहीं भी वो वाली समझ में आ रही है तो उसे रहने देते हैं। टू बिट की एग्जाम्पल इसीलिए लिए कि इक्वेशन हमारी ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव ना हो। ठीक है, तो इस तरीके से हमने इक्वल्स टू की इक्वेशन ड्राइव कर ली, सिंप्लीफाई नहीं हुई, बस ट्रांसफॉर्म हो गई एक्स नॉर के फॉर्म में। ठीक है, तो ये एक इक्वेशन आ गई। इसी तरह मुझे ग्रेटर देन और लेस देन की इक्वेशन भी फाइंड आउट करनी है, तो उसके भी दो तरीके हैं। एक तो ये है कि अलजेब्रिक मैनिपुलेशन से मैं सॉल्व करूँ, तो पहले सारी टर्म्स मैंने लिखी, अच्छा यहाँ पे मैंने आगे पीछे हो गया, यूजिंग के मैप और यूजिंग अलजेब्रिक मैनिपुलेशन। के मैप से सॉल्व करता हूँ तो डायरेक्टली मेरे पास ऊपर वाली इक्वेशन आ जाएगी, और जो परफेक्टली फाइन है आप उस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं और उसका सर्किट भी बना सकते हैं, कोई इतनी जिद्दोजहद करने की ज़रूरत नहीं है। आ, लेकिन मैं आपको जो इक्वेशन दिखाना चाह रहा हूँ वो है यूजिंग अलजेब्रिक मैनिपुलेशन। तो क्या है, इन सारी टर्म्स को मैंने लिखा, कॉमन लेना शुरू किया, इधर ये तीन टर्म्स कॉमन आ गई, ये बच गया। ठीक है, अलजेब्रिक मैनिपुलेशन कर रहा हूँ, अब सिंप्लीफाई होगी। ठीक है, के मैप वाली इक्वेशन देखें, अब सिंप्लीफाई होकर आइए तो इसमें अलजेब्रिक मैनिपुलेशन से भी सिंप्लीफिकेशन की गुंजाइश है क्योंकि ग्रुप्स बनेंगे। ये किया तो इधर भी बी नॉट बी जीरो आ गया, ये सिलसिला हुआ। उसके बाद मेरे पास इक्वेशन सिंप्लीफाई होकर ये हो गई। इन दोनों टर्म्स को, ये जो लास्ट वाली और फर्स्ट वाली है, मैं एक तरफ ले आया, ठीक है, और फिर इसमें कॉमन निकाला, इसमें कॉमन निकाला तो ये कॉमन निकला और ये टर्म बन गई मेरे पास। और इधर से क्या है, इधर से मैंने कॉमन निकाला, ए वन बी वन निकल आया, बी वन का बार, तो ये इक्वेशन आ गई। ठीक है, सिंपल से स्टेप है, मुश्किल नहीं है, मैं डिटेल में नहीं जा रहा, सिर्फ बताता जा रहा हूँ जो काम की बात है। अच्छा, अब अगर ध्यान दें, ये चीज़ तो आपको पता है क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी यूनिफाइंग थ्योरम की वजह से, और रह जाएगा ए वन बी वन का बार, ए वन बी वन का बार, ठीक है। और ये इक्वेशन अभी भी हम पीछे देख कर आए, ये एक्चुअली किसके इक्विवेलेंट होती है, एक्स नॉर के इक्विवेलेंट। तो इसको आप ज़ॉर की फॉर्म में लिख लें या एक्स नॉर की फॉर्म में लिख लें, ऐसे ही लिख लें, ठीक है। अब मैंने इस इक्वेशन को इस तरीके से अलजेब्रिक मैनिपुलेशन की ट्रांसफॉर्म करके रिप्रेजेंट क्यों किया, इधर से भी मैं एक चीज़ कंक्लूड कराना चाहूँगा आपको, वो ये है कि देखें ये वर्ड्स में क्या कह रहा है। वर्ड्स में कह रहा है कि अगर ए ग्रेटर देन बी होना है, अच्छा पहली बात ये ध्यान रखें दो पीसेज हैं इसमें इक्वेशन, एक ये या तो ये, ये कह रहा है या तो ये लेफ्ट हैंड साइड वाला पोर्शन हो जाए या तो फिर ये राइट हैंड साइड वाला पोर्शन हो जाए, इन दोनों से कोई भी कंडीशन वन जनरेट कर देगी तो मेरा नंबर ग्रेटर हो जाएगा, क्योंकि बीच में लगा है प्लस प्लस का मतलब है। और तो ये कह रहा है कि अगर नंबर को ए को बड़ा होना है बी से, तो इसके लिए अगर मैं लेफ्ट वाले पोर्शन पे फोकस करूं, सिर्फ लेफ्ट पोर्शन पे देखें तो कह रहा है ए को नॉन कॉम्प्लीमेंटेड होना ज़रूरी है और बी को कॉम्प्लीमेंटेड होना ज़रूरी है। यानी इन अदर वर्ड्स ये कह रहा है कि ए पर ए वन पर वन हो और बी वन पर ज़ीरो, यानी यहाँ पर कह रहा है कि अगर वन आ जाए और यहाँ पर ज़ीरो आ जाए तो मैं ये कंक्लूड कर सकता हूँ कि A is greater than B, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, फर्ज करें ए पर आया हुआ है वन और ए नोट पे ज़ीरो भी आ जाए, ठीक है, ये ए ए वन है, मैं लिख लेता हूँ या थोड़ा सा बेहतर करके लिख लेता हूँ, सपोज कर लेते हैं बात समझाने के लिए कि ये ए वन है और ये ए नॉट है और ये बी बी वन है और बी नॉट है। कह रहे हैं ए वन पे वन आना ज़रूरी है, ठीक है, और बी वन पे आ रहा हो ज़ीरो, फिर शायद डजेंट मैटर ए not पे मैं ज़ीरो ही क्यों ना दे दूं और बी नॉट पे मैं वन ही क्यों ना दे दूं। आप देख सकते हैं कि मेरा जो है ए ग्रेटर देन बी ही रहेगा, क्योंकि वन ज़ीरो भी अगर मैं कर दूं तो इसका मतलब होता है टू, और बी वन पे अगर ज़ीरो आया हुआ है तो मैं बी ज़ीरो पे वन ही क्यों ना कर दूं, तो ये ज़ीरो वन बनेगा और ये होता है वन। तो ये बात यहाँ कंक्लूड हो जाती है कि A is greater than B, ठीक है, इस इक्वेशन से बात कंक्लूड हो जाती है कि A is greater than B, ठीक है। ये बात क्लियर हो रही है कि ये कंक्लूड हो जाएगा यहाँ पे कि A is greater than B. अब अगर मैं फोकस करूँ दूसरी साइड वाली इक्वेशन पे, दूसरी का मतलब है कि अब अगर मैं फोकस करूँ इस पे, तो इस पर अगर आप ध्यान दें, कह रहे हैं कि ये वाला हिस्सा देखें, कह रहे हैं ए वन और बी वन तो इक्वल हो गए। ये इक्वेशन का मतलब यही है ना कि इक्वल है A one X nor B one कह रहे हैं ए वन और बी वन तो इक्वल हो गए। अच्छा भाई, अगर A one B one equal हो गए तो इसका मतलब है मैं यहाँ लिख के दिखाता हूँ आपको। ए वन और बी वन इक्वल हो गए। यानी यहाँ पे अगर मैं लिखूँ A one A naught B one B naught तो कह रहे हैं कि ए वन और बी वन तो इक्वल हो गए। इक्वल का मतलब है doesn't matter zero zero one one हो। मैं चलें वन वन लिख लेता हूँ। ए वन बी वन लिख लिया और बी वन बी वन लिख लिया। तो अब मुझे बताएँ कि ए को ग्रेटर होने के लिए क्या करना ज़रूरी है? ए वन बी वन है बी वन बी वन है। बताइए मुझे ए ज़ीरो पे क्या लिखूं कि गारंटी हो जाए इस बात की कि ए ग्रेटर देन बी आएगा। वन ठीक है, बिल्कुल सही बात है कि ए वन पर वन होना ज़रूरी है और बी वन पे भी मुझे एक बात की गारंटी चाहिए। अगर बी वन पे भी वन आ गया तो फिर तो ये इक्वल नहीं, ये तो ग्रेटर नहीं हो गया तो इक्वल हो जाएगा। तो मुझे ये भी मेक श्योर करना है कि बी not पे क्या आया हो, ज़ीरो आया हो। ठीक है, यानी अगर हायर ऑर्डर बिट्स में टाई हो जाती है, यानी दोनों सेम हो जाती हैं, तो फिर मुझे लोअर ऑर्डर पे वही लॉजिक अप्लाई करनी है जो भी मैं हायर ऑर्डर पे चेक कर रहा था। यानी ए ग्रेटर होने के लिए ए वाली कॉम्बिनेशन पे वन आना ज़रूरी है और बी वाले पे ज़ीरो आना ज़रूरी है। ठीक है, तो यहाँ पे यही बात बता रहे हैं कि अगर यहाँ पे ये बात बता रहे हैं कि अगर आप ध्यान दें, कह रहे हैं कि या तो भाई पहली बार, चूंकि दो ही बिट्स हैं, कह रहे हैं या तो भाई ए ग्रेटर हो B one, A one greater हो बी वन से, यानी ए वन पे वन हो बी वन पे ज़ीरो। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता और ए वन बी वन में टाई हो जाती है, यानी ए वन और बी वन दोनों इक्वल आ जाते हैं, तो उस सूरत में फिर फैसला जो है नेक्स्ट बिट पे चला जाएगा। नेक्स्ट बिट यानी ज़ीरो, लीस्ट उससे नीचे वाली जो लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट है उस पर फैसला चला जाएगा और उस पर भी डिसीजन वैसे ही होगा कि ए नॉट को वन होना ज़रूरी है और बी नॉट को ज़ीरो होना ज़रूरी है। ठीक है, तो इससे मैं थोड़ा सा आपको को रिलेट करना बता रहा हूँ कि बिट बाय बिट अगर आप कंपेयर करते हैं तो इस तरीके से होता है कि या तो decision making higher order bit पे एमएसबी पर हो जाएगी, लेकिन एमएसबी के दरमियान टाई हो गई तो फिर मैं लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट की तरफ मूव करूंगा और वहां पे वही रिलेशनशिप चेक करूंगा। और अगर इसमें भी मैं आपको ये बताना चाहूँ कि बिट्स मेरी बढ़कर ए टू ए थ्री आ जाएं तो उसमें क्या होगा कि मैं सबसे पहले से ए थ्री को चेक करूंगा, ए थ्री और बी थ्री कंपेयर होंगे, अगर उस पर फैसला नहीं होगा तो फिर मैं ए टू बी टू पे आ जाऊंगा, फिर ए टू बी टू पे फैसला नहीं होगा तो मैं ए वन बी वन पे आ जाऊंगा, और फिर इवेंचुअली लास्ट तक फैसला नहीं होगा तो वही वाली बात है कि आउटपुट मेरा जीरो आ जाएगा कि नंबर ग्रेटर देन नहीं है। ठीक है, ये इक्वेशन समझ में आई कि दो बात, दो कॉम्बिनेशन थे इसलिए दोनों में और हो रहा है। तीन अगर होती तीन बिट तो आप देखते कि एक और इसमें टर्म आ जाती, चार होती तो चौथी टर्म आ जाती, और इसी तरह ये इक्वेशन एक्सपेंडेबल है बिल्कुल उसी तरीके।
ठीक है, लेकिन वो बियॉन्ड द स्कोप है। फिलहाल मुझे बताइए टू बिट में ये बात समझ आई कि किस तरीके से मैं कह रहा हूँ कि ए ग्रेटर देन बी है। चलिए तो ग्रेटर देन समझ में आ गया है तो मैं लेस देन पे ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, बस इक्वेशन दिखाऊंगा और वही कंक्लूड कर दूंगा जो कंक्लूजन है हमारा। ठीक है, सेम वैसे ही सिंप्लीफाई किए, बस एंड में जो इक्वेशन आई है उस पर जोर दे देता हूँ कि वो क्या है। एंड में जो इक्वेशन आई है, देखिए अब मुझे A less than B proof करना है, तो लेस देन होने के लिए ए को बी का वन होना ज़रूरी है और ए का ज़ीरो होना ज़रूरी है। तो इसलिए यहाँ पे देखें कॉम्प्लीमेंट ए पर लगा हुआ है और बी नॉन कॉम्प्लीमेंटेड, ठीक है। लेकिन अगर ए और ए वन बी वन में टाई हो जाती है, यानी दोनों सेम आ जाते हैं, तो फिर वही फैसला जो है ए नॉट पे चला जाता है। और ए नॉट में भी वही वाली बात है कि ए नॉट पे कॉम्प्लीमेंटेड है और बी नॉट पे कॉम्प्लीमेंट नहीं है, क्योंकि इस वक्त मैं ए को छोटा होने की बात कर रहा हूँ और छोटा जीरो होता है, बड़ा वन होता है, तो इसलिए ए पे कॉम्प्लीमेंट है, बी पर नहीं है। तो ये बिल्कुल वैसी इक्वेशन है, बस ए पे कॉम्प्लीमेंट के बजाय बी पे कॉम्प्लीमेंट्स आ गए, ठीक है। तो लेस देन की इक्वेशन बिल्कुल वैसी ही आएगी और के मैप से सॉल्व करेंगे तो वन गो में आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन मैंने बताया ना इंटरेस्टेड मैं था नीचे वाली इक्वेशन में, ताकि मैं इन सब का सर्किट एक जैसा बना सकूं। तो जब ये तीनों इक्वेशन जो मैंने अलजेब्रिक मैनिपुलेशन से बनाई है, इसका मैं सर्किट ड्रॉ करूंगा ना, तो वो एक दूसरे की लॉजिक शेयर कर रहा हूँ। ये स्लाइड रिपीट हो गई क्या? अच्छा, मैंने खुद रिपीट किया और यहाँ पे समरी लिखी हुई है फॉर फोर बिट्स के लिए, ठीक है, जो अभी मैंने आपको बात समझाई थी। तो फोर बिट्स के लिए इक्वेशन अगर मेरे पास आती है तो देखें वैसे ही है। मैंने जो अभी पढ़ी थी वो इतनी पढ़ी थी कि ए नॉट बी नॉट और ए वन बी वन, लेकिन मैंने आपको ये बात बताई थी कि अगर तीसरी बिट आ जाएगी तो उसका भी इक्विवेलेंसी इसमें डाल दूंगा, चौथी बिट आ जाएगी तो उसकी भी इक्विवेलेंसी इसमें डाल दूंगा, ठीक है। तो बिल्कुल एज इट इज़ हो गई। और जो अभी मैंने इक्वेशन पढ़ी किस चीज़ के लिए, लेस देन और ग्रेटर देन के लिए, तो लेस देन और ग्रेटर देन में अभी मेरी इक्वेशन सिर्फ इतना पीस था, ठीक है। लेकिन अब देखो ये क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं या तो भाई अगर ए लेस देन बी चाहिए तो ए थ्री और बी थ्री पे ही फैसला हो जाए, यानी ए थ्री छोटा आ जाए बी थ्री बड़ा आ जाए, यही फैसला हो जाए। लेकिन अगर नहीं होता है और टाई हो जाती है ए थ्री बी थ्री के दरमियान, तो फिर ये फैसला ए टू बी टू पे चला जाएगा, और ए टू छोटा हो गया और अगर बी टू बड़ा हो गया तो यही फैसला हो जाएगा। लेकिन अगर इसमें भी टाई हो गई, यानी ए थ्री बी थ्री भी इक्वलेंट आ गए, ए टू बी टू भी इक्वलेंट आ गए, तो फिर ये फैसला चला जाता है ए वन और बी वन पे। तो ए वन बी वन में भी अगर ए को लेस देन प्रूव करना है तो ए पर ए वन पे कॉम्प्लीमेंट आना चाहिए और बी वन पे नॉन कॉम्प्लीमेंट। लेकिन अगर ए वन बी वन भी इक्विवेलेंट हो गए तो फिर फैसला चला जाता है फाइनली ए ज़ीरो बी ज़ीरो। तो देखें इक्वेलेंसी की सारी टर्म्स पीछे से होती आ रही हैं। अगर मैं ए ज़ीरो तक पहुंचा हूं तो इसका मतलब ये है कि A three, A two, A one, B three, B two, B one, ये तीनों आपस में इक्वेलेंट हैं, इसीलिए बात जो है ए ज़ीरो तक आ गई। तो ये इस तरीके से इक्वेशन नेस्ट होती है। ग्रेटर देन में भी यही है, या तो भाई ए थ्री प्रूव हो जाए बी थ्री से बड़ा है, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता, पत, पता चलता है ये बराबर है यानी सेम आ गए, सेम का मतलब है ज़ीरो ज़ीरो आ जाए या वन वन आ जाए, तो फिर बात चली जाती है ए टू पर, तो फिर फैसला ए टू कर ले, यानी A two greater than B two हो जाए। लेकिन अगर ये भी नहीं होता, ए टू बी टू भी बराबर हो सकते हैं, तो अगर हो जाते हैं तो फिर फैसला ए वन पे चला जाता है, और अगर वही वाली बात है कि ए वन भी बराबर हो जाए तो फिर फैसला ए ज़ीरो बी ज़ीरो पे चला जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये इक्वेशंस को एक्सपेंड किया जा सकता है। मैंने फोर बिट का आपको टेबल क्यों नहीं बनाया, क्योंकि फोर बिट का मतलब आप समझ सकते हैं कि फोर फोर हो गए मेरे पास एट, और एट का मतलब है two to the power eight, और ये होता है काफ़ी बड़ा सा number, two to the power eight, one twenty eight का के मैप बनाना और उसे सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल है। तो इसलिए आपको फोर बिट के ऊपर लॉजिक समझा दी गई और उसके बाद इक्वेशंस को इस, इस फॉर्मेट में लाया गया कि आप four bit, eight bit, sixteen bit पे इक्वेशन से डायरेक्टली एक्सटेंड कर सकें, और यही पर्पस था इस तरह की इक्वेशन बनाने का। अब आप देख रहे हैं कि इन इक्वेशंस को मैं बिट बाय बिट बढ़ा सकता हूँ। पांचवी बिट आएगी तो मैं वहाँ पे ए फोर बी फोर लिखना शुरू कर दूंगा और इस इक्वेशन को ही एक्सपेंड कर लूँगा, क्योंकि लॉजिक रिमेन्स सेम। ठीक है, तो इन इक्वेशन के लिए मेरे पास सर्किट मौजूद है, वो सर्किट डायग्राम मैं आपको दिखा देता हूँ। और वो सर्किट डायग्राम है हमारे पास ये, ये आपकी बुक से ही है सर्किट डायग्राम। तो इसमें अगर आप ध्यान दें, मैं थोड़ा सा हाईलाइट करके बता देता हूँ कि ये जो गेट लगे हुए हैं ये क्या चीज़ है। ये जो आप चीज़ सर्किट देख रहे हैं ये सर्किट कहलाता है एक्सनॉर का इम्प्लीमेंटेशन है, एक्सनॉर की इम्प्लीमेंटेशन है। ये भी एक्सनॉर है, ये भी एक्सनॉर है, ये सारे एक्सनॉर गेट हैं, क्योंकि एक्सनॉर फंडामेंटल गेट नहीं होता बल्कि एक इक्वेशन से बनता है, तो ये इक्वेशन से बना हुआ है। और इक्वल्स टू वाली अगर आप इक्वेशन देखें तो बड़ी सिंपल सी है। इक्वल्स टू में देखें सबका एक्सनॉर है का आउटपुट इसमें आ रहा है, इसका भी आ रहा है, यानी एक्स जीरो भी आ गया, एक्स वन भी आ गया, एक्स टू भी आ गया, एक्स थ्री, और सारी की सारी लाइन्स इसमें आके क्या हो रही हैं, एंड, यानी सारी इक्वल होंगी तो मैं कहूँगा इक्वल है। ठीक है, और अगर लेस देन को देखें, लेस देन में देखें इसमें सिर्फ एक लाइन आ रही है, इसमें दो लाइन्स आ रही हैं, इसमें तीन आ रही हैं, क्योंकि आपको आता है ना नंबर ऑफ वंस बढ़ते जा रहे थे आहिस्ता आहिस्ता, तो नंबर ऑफ वंस बढ़ने की वजह से ये लेस देन की इक्वेशन आ गई। और ग्रेटर देन में अगर आप ध्यान दें तो नीचे से कम है और ऊपर जाते जाते बढ़ रहे हैं। तो इस तरीके से ये सर्किट बन जाएगा, ये जो इक्वेशन लास्ट स्लाइड में अगर आप इनको इम्प्लीमेंट करें और यूजिंग द इक्विवेलेंसी सर्किट। ठीक है, इसमें अगर आप के मैप से ड्रॉ करते हैं ना तो ये सर्किट शायद ज़्यादा बड़ा आ जाता। मैंने थोड़े से लॉजिक शेयरिंग करते हुए इक्वल्स टू वाली लॉजिक को इसमें शेयर कराते हुए इसको इम्प्लीमेंट कर दिया है। ठीक है, तो मैंने जैसे कि बताया था कि अलजेब्रिक मैनिपुलेशन काफ़ी ओपन एंड है। ओपन एंड होने की वजह से मैंने अपने सर्किट में काफ़ी कुछ रीयूज़ कर लिया। मतलब इक्विवेलेंसी वाले सर्किट से ही मैंने लेस देन और ग्रेटर देन का सर्किट भी बना डाला। लेकिन के मैप से करता तो हो सकता है कि मेरी तीनों की लॉजिक बिल्कुल सेपरेट होती अलग अलग गेट के सेट्स लगते और वो रीयूज़ ना हो रहे। तो दो पर्पस थे यहाँ पे, एक सर्किट की लॉजिक को रीयूज़ करना और दूसरा पर्पस था कि आपको इक्वेशन को उस फॉर्मेट में लाना कि आप उसे स्केल कर सकें। स्केलिंग का मतलब ये है कि दो बिट्स का बताया, दो से चार कर दें, चार से आठ कर सकें, इक्वेशन को ही देखते हुए पूरा सोल्यूशन दोबारा से ना करना। ठीक है तो इस डायग्राम को आप लोग देख लीजिएगा, वेरीफाई कर लीजिएगा, चाहें तो मेरे ख्याल से लैब में भी ये टॉपिक है आपके, तो इसको प्रोटीएस पे भी ट्राई कर लीजिएगा फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। ठीक है, तो ये था हमारे पास Magnitude Comparator का टॉपिक। अगर इस लेक्चर से किसी को कोई क्यूरी है, अभी भी कोई बात समझ में आई तो पूछ लें, वरना हम ये लेक्चर कंक्लूड करते हैं। जी क्लास, एनी क्यूरीज? ठीक है, तो फिर लेक्चर मैं कंक्लूड करता हूँ। टिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।